अपनी सुन्दरता को और निखारने के लिए आज ही हमारा चैनल ब्यूटी एक्सपर्ट सब्सक्राइब करें और बैल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें दोस्तो अगर आप अपनी आँखों के नीचे के काले घेरे सही करना चाहते हैं यानि कि अपने डार्क सर्कल मिटाना चाहते हैं तो प्लीज आप मेरी इस वीडियो को जरूर देखियेगा क्योंकि इसमें मैं आपको पूरा प्रॉपर केमिकल रियक्शन के साथ बताऊंगा कि कैसे आपकी आँखों के काले सर्कल्स ब्लैक सर्कल्स ब्लैक डार्क सर्कल्स कैसे सही हो सकते हैं कोकनट वाइल के साथ दोस्तो आज कल की लाइफ हमारी इतनी बिजी है कि हम अपने शरीर का अपनी आँखों का ध्यान नहीं रख पाते तो हमें कुछ ऐसी रेमेडिस लैप्टॉप मोबाइल का तो इतना ज़्यादा क्रेज बढ़ गया है और इतना ज़्यादा काम आज कर लैप्टॉप के ऊपर है कि हमारी आँखें खराब होना और आँखों के नीचे के डार्क सर्कल्स होना आम बात हो गई है तो सबसे पहले मैं एक चीज़ बता दूँ कि अगर तो आप मोबाइल का यूज़ जादा करते हैं तो उसको कम कर दें और अगर नहीं कम कर सकते तो अट लिस्ट ब्राइटनेस को जरूर कम रखें तो सेम चीज़ आप लैप्टॉप के साथ भी करें अपने लैप्टॉप की ब्राइटनेस को कम करें स्क्रीन की या फिर आप अपने लैप्टॉप के साथ भी माउस और कीबूर का प्रियोग करें और स्क्रीन को दूर रखें ये चीजें तो आपको करनी ही करनी है इसके साथ अगर आप अपने dark circles को साथ दिनों में remove करना चाहते हैं तो हम use करेंगे coconut oil का अब मैं बताता हूँ कि coconut oil exactly कैसे आपके dark circles को remove करेगा तो यहाँ पर मैंने एक diagram ड्रा करके रखी हुई है तो यहाँ पर मैं आपको इस diagram की मदद से समझाता हूँ कि कैसे कैसे आपके dark circles सही होंगे तो देखिए दोस्तों जो coconut oil होता है इसके अंदर एक 12 carbon luric acid होता है यह एक fatty acid है 12 carbon का यहाँ पर मतलब होता है कि यहाँ पर 12 atoms की एक chain होती है तो यह तो चलो इसकी chemical जो भी इसकी composition जैसे बना हुआ है तो coconut oil के अंदर आपको fatty acid में 50% तक आपको luric acid मिलेगा अब luric acid का काम क्या होता है जो हमारे serum cholesterol यह अच्छा cholesterol होता है हमारे अंदर तो यह serum cholesterol की मातरा को बढ़ाता है serum cholesterol को हम HDL भी कहते हैं यानि की high density lipoprotein तो यह जो HDL है यह आपकी skin के अंदर एक melanin होता है अब यह सब कुछ चीज़ें आप चाहो तो आप wikipedia पर पढ़ लेना या internet पर पढ़ लेना melanin को luric acid को या HDL को अब HDL है वो क्या करेगा melanin को dissolve करेगा melanin humans के अंदर हमारे अंदर एक pigment होता है जो हमारी skin के color के बारे में जानकारी देता है तो melanin को जब dissolve करेगा तो इससे हमारी blood circulation आँखों के नीचे अब जब हम coconut oil को आँखों के नीचे लगाएंगे तो यहाँ पर जो इसके अंदर luric acid available है यह luric acid आपके HDL को improve करेगा आपके serum kalistrol को जो की melanin की मात्रा जो आँखों के नीचे हमारा काले गे रहे हैं यहाँ पर ज जैसे जैसे blood circulation सही होगा तो हमारे काले घेरे हट जाएंगे लेकिन यह जो आपको treatment है कम से कम आपको 7 दिनों के लिए करना है और उसके साथ साथ भी यह depend करेगा कि आपके dark circles कितने जादा हैं और कितने पुराने हैं तो आप इस treatment को 1-4 हफते तक यानि की 7 दिनों से 1 महीने कर सकते हैं लेकिन आपको जो फरक है वो पहले ही हफते में दिख जाएगा और अगर आपके dark circles कम हैं तो वो पहले ही हफते में ठीक हो जाएंगे तो यह तो थी एक chemical reaction जैसे भी हमारी skin के साथ coconut oil का होता है क्योंकि आपने ऐसे बहुत सी वीडियो देखी होंगी जिसमें आप आपको बताया गया होगा coconut oil के बारे में और कैसे coconut oil सही करता है लेकिन आपको कम ही वीडियोज में यह देखने को मिलेगा कि exactly coconut oil आपको benefit कैसे देता है तो अब बताता हूँ कि coconut oil को आपको लगाना कैसे हैं coconut oil की कुछ बुंदें 2-4 बुंदें आपको अपने हाथ में लेनी ह रात को सोने से पहले आपको ये काम करना है अपने काले घेरों पर coconut oil को apply करना है और फिर दिखेगा आप 7 दिनों के अंदर सही में आपके काले घेरे बिलकुल सही हो जाएंगे और नहीं तो अगर आपके बहुत ज्यादा है door circle तो आपको effect तो जरूर दिखेगा तो ये बिल्कूल एक सही तरीका है और बहुत अजमाया हुआ है आप भी इसको अजमाईए और जैसे ही आपको benefit होता है या जो भी आपके suggestions है प्लीज आप हमें नीचे comment box में जरूर लिखिए और आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी प्लीज इसको हमें जरूर बताईए comment boxes में और हमारी वीडियो को एक बार like कर दीजिए